नमस्कार दर्शकों, बाबा की खरी खोटी चैनल पर आप सबका स्वागत। मेरा नाम संदीप आर के सिंह। बाबा जी स्वागत, जय श्री राम।
जय हो, जय श्री राम। संदीप भाई कैसे हैं?
बढ़िया सर। सर जय श्री राम का नारा लगा 22 जनवरी 2024 को, और उसके बाद एक नारा और लगा, अब की बार 400 पार। मोदी जी ने शायद उसी नारे के दम पर एक ऐसा जाल फेंका विपक्ष को जिसमें विपक्ष पूरी तरह फंस गया। चुनाव से पहले ही मोदी जी ने अपनी जीत घोषित कर दी और विपक्ष ने भी मान लिया कि हाँ ये जीत गए, लेकिन उसका ज्यादातर कन्वर्सेशन ये था कि हम 370 नहीं आने, मतलब 370 सीट या 400 सीट नहीं आने देंगे, पर जीत तो जीत होती है, 272 प्लस जीत है। तो it was a by default victory of Modi ji even before getting into elections, and even the opposition fell into their trap. और ये चीज उन्होंने इंडिया टीवी के आ, कल के इंटरव्यू में, जो कि बहुत बढ़िया कार्यक्रम था रजत शर्मा जी के, उन्होंने क्लियरली मोदी जी ने बताया भी ये बात, और ये हमें दिखा भी। बाबू जी मेरा सवाल ये है कि मोदी जी ने तो कहा कि अब की बार 400 पार, ये विपक्ष के जो नेता हैं इतने गणमान्य, इतने मतलब ये पॉलिटिकल पार्टीज चलाते हैं, ये हजारों लाखों लोगों से डील करते हैं, ये सत्ताओं में रहे हैं, इनसे ये चूक कैसे हो गई, वो भी कलेक्टिव रूप में पूरे इंडिया के विपक्ष में, हर स्टेट का नेता, बड़े बड़े नेता लोग सब इस ट्रैप में फंसे, ऐसा कैसे हो गया?
सर ये वाकई, ये मैं आपको बता रहा हूँ संदीप भाई, जब 2024 के चुनाव की समीक्षा होगी और यदि इस चुनाव की ईमानदारी से समीक्षा हुई तो ये वाकई इसको डिस्कस हमें करना पड़ेगा कि क्या मोदी ने इनको इस नारे में ही उलझा के ये चुनाव जीत लिया क्या? और मैं आपको बताऊं भाई, मोदी ने एक साइकोलॉजिकल गेम खेला, ये तय बात है, विपक्ष उसमें उलझ गया, गोदी मीडिया भी उलझ गया, सुपारी मीडिया भी उलझ गया, सोशल मीडिया भी उलझ गया। अच्छा, उसके बाद इस घटनाक्रम को आगे देखिए, अखिलेश कहते हैं हम तो 79 सीट जीतेंगे 80 में से। उन्होंने ये बयान क्यों दिया? अच्छा, जब मोदी ने कहा कि अब की बार 400 पार, तो जनता ने कमोबेश उस टारगेट को स्वीकार कर लिया।
मोदी के कार्यकर्ता ने, मोदी के वोटर ने, मोदी की पार्टी के संगठन ने उसको एज ए चैलेंज ले लिया और सब ये सोचने लगे कि यार ये 400 पार का नारा, 400 का टारगेट है तो बड़ा ऊंचा, पर क्या ये अचीवेबल है? क्या इसको अचीवेबल बनाया जा सकता है? अच्छा सर, जब अच्छा पब्लिक ने कमोबेश स्वीकार लिया कि नहीं वाकई इस बार, अब की बार 400 पार और भाजपा 370 ले सकती है, ले रही है। जब विपक्ष कंफ्यूज हो गया और अखिलेश यादव जैसे या राहुल जी जैसे नेता उल जलूल बकने लगे, और जब अखिलेश ने तीन अस्सी में से 79 सीट और बाद में तो 80 की 80 जीतने की बात कर दी, तो उनके वोटर ने, उनके कार्यकर्ता ने या उनके इस बयान को मीडिया ने कैसे लिया? हंसी में टाल दिया और उनकी सैनिटी पे ही सवाल उठने लग गए। मीडिया ने पूछा कि अरे भैया मतलब माल ज्यादा फूंक लिए हैं का, एब्सोल्यूट वोदका आधा लेके चलते थे जी।
मैं वही कह रहा था, फूंकते नहीं है, लेते हैं।
वही आज गटक लिए हैं, गटक लिए हैं, आज सुबह छह बजे ही ले लिया था।
लिटिल लिटिल। हाँ, लिटिल लिटिल। जी।
Because nobody took him seriously. जब आप यूपी में ये बोलते हैं कि हम 80 में से 79 सीट जीतेंगे, तो सब आपको, आप हंसी का पात्र बन जाते हैं। और एवरीबॉडी, खुद आपका वोटर, आपका कार्यकर्ता भी ये सोचने लगता है कि यार ये आदमी कहीं गड़बड़ तो नहीं हो रहा है, ये आदमी इज ही सेन, इसका दिमाग ठिकाने है ना, ये मेंटली सही चल रहा है ना, इलाज उलाज नहीं कराना पड़ जाएगा इसका। तो सर मोदी के 400 को जनता, नेता, विपक्ष, पूरा इकोसिस्टम, पूरा मीडिया, एवरीबॉडी, यहां तक कि अंतर्राष्ट्रीय मीडिया भी सीरियसली लेता है कि यार वो 400 बोल रहा है, इसका मतलब पता नहीं क्या उसके किटी में ऐसा कौन सा कौन सा जादुई खीर है वो खिला देगा सबको, 400 सीट ले लेगा। और आप जब वैसे ही बात करते हैं, भाई ऐसी ही तो बात थी। अच्छा बीजेपी तो बहुत दिनों से कह रही है कि हम 80 में 80 सीट जीतेंगे, बाबा कई बार दोहरा चुके हैं कि हम, हम यूपी में 80 के 80 सीट जीत के भेजेंगे, और लोग उसको सीरियसली लेते हैं। हम तो अक्सर बोलते हैं कि 78 सीट आ रही है हमारी, तो जब सर जब हम 78 सीट की बात करते हैं तो हम बड़ा सीरियस होते हैं, हम एक बड़ी सीरियस कैलकुलेशन की बात बोलते हैं। अच्छा हम 78 क्यों बोलते हैं, हम 80 के 80 क्यों नहीं बोलते? मैंने आज तक कभी 80 नहीं बोला, मैंने आज तक जब भी कहा 78 या थोड़ा सा मैं और ज्यादा हो जाता हूं तो मैं कहता हूं चलो 76 प्लस माइनस 2।
सर बात यह है कि मोदी ने 400 का नारा देकर इनको मजबूर कर दिया कि ये भी ऐसे ही उल जलूल बयान दे, 80 में 80 जीतेंगे। और मोदी ने इनको अपनी इस माइंड गेम में उलझा के पब्लिक के सामने मूर्ख, बेवकूफ, इमेच्योर, नॉन सीरियस प्लेयर मैदान में घोषित कर दिया। आज अखिलेश यादव और राहुल गांधी, अखिलेश यूपी में और राहुल गांधी पूरे इंडिया में एक नॉन सीरियस पॉलिटिशियन, एक रिलेक्टेंट पॉलिटिशियन के रूप में जाने जा रहे हैं। सर ये मोदी की सबसे बड़ी स्ट्रेटेजिक प्लानिंग थी जिसमें उसने चुनाव से पहले ही इनको मात दे दी। जी।
सर बहत्तर, जब आप कहते हैं कि यूपी में कहा जा रहा है कि अस्सी में अस्सी जीतेंगे और उस बात पे यकीन किया जा सकता है क्योंकि ऑलरेडी बहत्तर जीत चुके थे, तो जो बहत्तर जीतेगा वो कह सकता है कि मैं अस्सी में अस्सी जीत सकता हूँ। उसका क-, जिसने कर दिया है ये काम, जिसने बहुत बड़ा अचीवमेंट कर लिया है, उससे उम्मीद की जा सकती है। जो अपने जीवन के मैक्सिमम शिखर पर खाली चालीस सीट जीता हो, मैक्सिमम, जब इनके पिताजी कभी दो हज़ार चार में या कभी सपा का मैक्सिमम परफॉर्मेंस था मे बी चालीस सीट। अ, दर्शक मुझे करेक्ट करेंगे, अ, शायद दो हज़ार चार में ही था, मैं भी कंफर्म कर लूंगा।
चालीस नहीं था। नहीं, they have never won 40.
जी
It was
बीस सीट तो ये, अ, दो हज़ार नौ में जीते थे। खैर वो ठीक है, we can discuss. Point is कि जो कभी तीस चालीस के ऊपर बढ़ा नहीं, वो अचानक कह देगा अस्सी। अच्छा, इतना कॉन्फिडेंस अखिलेश में कभी दो हज़ार उन्नीस में भी नहीं था जब सपा बसपा गठबंधन कर रही, करके लड़ रही थी। वो तो सबसे बड़ा फॉर्मिडेबल अलायंस था ना पूरे इंडिया में, तब तो नहीं बोला अस्सी में अस्सी, आज बोल रहे हो कांग्रेस के साथ अलायंस करके। खैर ये आपकी बात सही है, ये मोदी जी ने ही अपने जाल में इनको उलझा के इनसे उलझुल बकवा लिया। अच्छा ये लोग क्या है कि ये लोग सर, ये जो जितने राजनीतिक जिसको आप लकी स्पर्म्स कहते हैं, इन लोग का पालन पोषण ऐसे होता है ना कि ये जमीन से बिल्कुल कटे हुए होते हैं। बुद्धि में जो आ गया बोल दिया वो होना है, वो कर जाना, जीवन भर इनको यही माहौल मिला है। एक फोन किया पता नहीं कहाँ से कितना पैसा आ गया, तो they don't know the reality of anything, so they can speak anything. दूसरी बात सर, यूपीए टू में जो इनका कांग्रेस का मैक्सिमम परफॉर्मेंस था वो 200 प्लस था, 200 प्लस इक्का दुक्का रहा होगा। आज ये कह रहे हैं कि नहीं हम जो है मेजोरिटी लेके आएंगे या हम 80 तो सीधे यूपी से जीत लेंगे। मुझे एक चीज आपसे पूछनी है सर, मोदी के 400 पर जनता को, दुनिया को, भाजपा कार्यकर्ताओं को, नेताओं को, विपक्ष को, सबको यकीन हो जाता है, ऐसा क्यों होता है? मैं भी विपक्ष की बात नहीं करूंगा कि वो फंस गए, जाल में फंस गए। मोदी जी की बात पे, इस बात पे, इतने बड़े नारे पर, इतने बड़े टारगेट पर लोगों को यकीन हो गया कि ये हो सकता है, ऐसा क्यों होगा?
सिर्फ स्टैटिस्टिक्स जो है ना वो मोदी के फेवर में है, स्टैटिस्टिक्स। और एक अच्छा सर, एक चीज मैं अभी वो पीके को सुन रहा था, पीके ने यही बात बड़ी सिंपली, बड़े सिंपल शब्दों में समझाई है कि आज की तारीख के पॉलिटिकल सिनेरियो को समझने के लिए आपको बहुत बड़ा सेफोलॉजिस्ट होने की जरूरत नहीं है। आप खाली इतना देख लीजिए कि 2014 और 2019 के रेफरेंस में मोदी ने कहां गेन किया है, कहां लूज किया है, किस राज्य से उनकी सीटें जा रही हैं और कहां से आ रही हैं, और ऐसी कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं। कॉन्स्टिट्यूएंसी का मतलब, मेरा मतलब ये नहीं है वोटर कॉन्स्टिट्यूएंसी, महिलाएं जो, अच्छा मोदी ने जो चार नई कॉन्स्टिट्यूएंसीज बना दी हैं, महिला, युवा, गरीब और एक और बनाई थी ना ऐसा ही है, तो क्या ये मोदी को वोट कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं? लाभार्थी, एक गरीब या लाभार्थी, क्या युवा मोदी को वोट कर रहा है कि नहीं कर रहा है? गरीब आदमी जो कि सबसे बड़ा बेनिफिशियरी रहा, अगर मोदी के पिछले दस साल के शासन में सबसे ज्यादा और पचहत्तर साल के भारत के स्वतंत्र भारत के इतिहास में अगर गरीबों के लिए किसी एक सरकार ने सबसे ज्यादा काम किया है तो वो मोदी वन और मोदी टू ने किया है। और तो क्या गरीब मोदी को वोट कर रहा है कि नहीं कर रहा है? महिलाएं मोदी को वोट कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं? युवा मोदी को वोट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? तो ये जो तीन चार सर मेजर कॉन्स्टिट्यूएंसीज है ना, क्या इनमें किसी प्रकार का कोई रिजेंटमेंट, कोई गुस्सा, कोई एंटी इनकम्बेंसी है? तो ऐसी कोई एंटी इनकम्बेंसी दिखाई नहीं देती, उल्टे मोदी के प्रति प्रो इनकम्बेंसी दिखाई देती है। जब मोदी ये कहते हैं कि अभी अभी तो हमने सिर्फ गड्ढे भरे हैं, अब रिजल्ट लेने का समय तो अब आया है, और मोदी तो चार दो हजार सैंतालीस तक का टारगेट दे रहे हैं।
तो सर बात यह है कि अच्छा, मोदी किन स्टेट्स में लूज कर सकते हैं वो देख लीजिए। तो अभी तक हमको म-, म-, मुझे तो आज तक एक भी स्टेट ऐसा नहीं दिखाई दिया जहां मोदी को कोई फॉर्मिडेबल लॉस हो रहा हो। एक दो स्टेट्स में आप डिस्कस कर सकते हैं, पर मुझे लगता है चार तारीख को वो भी आपको दिखाई नहीं देगा। फॉर एग्जाम्पल, लोग कयास लगा रहे हैं कि शायद इनको कर्नाटक में थोड़ा सा लॉस हो जाए, हैं? बिहार में कहीं लॉस नहीं होता जरा, बल्कि बिहार में तो और बढ़िया परफॉर्मेंस आती दिख रही है। बंगाल में they are winning more seats, UP में कम से कम मिनिमम, मतलब 2019 की तुलना में मिनिमम 10 सीट, अदरवाइज 15 सीट का ये गेन करने जा रहे हैं। Similarly they are going, they are not going to lose in Maharashtra any seats. South में कुछ ना कुछ गेन ही करेंगे, साउथ में लूज करने के लिए कुछ है नहीं। उड़ीसा में गेन ही करेंगे। तो आखिर where is Modi losing seats? तो सर ये पब्लिक को और जो समझदार मीडिया है, जो निष्पक्ष मीडिया है, उसको दिखाई देता है। इसलिए हम इतने कन्विक्शन के साथ ये कह पाते हैं कि नहीं यार, तीन, three seventy is not a very big target for Modi, क्योंकि हमें कहीं से पॉलिटिकली लॉस होता हुआ दिख नहीं रहा है। जी
सर, जो आपने कहा कि मोदी जी का अपना एक जो जनता है, गरीब वर्ग है, लाभार्थी, सर जिस जनता को बूंद बूंद करके एक एक चीज दी जाती थी, राशन भी जो है लिमिटेड दिया जाता था, मिट्टी का तेल, चीनी, और उस समय ये फ्री मार्केट भी नहीं था कि लोग कहीं से भी जाके खरीद ले आते थे। पूरे देश के लिए ऐसी व्यवस्था बना के रखी थी नेहरू ने कि एक एक स्कूटर का एक एक लाइसेंस लेना है, रेडियो का लाइसेंस लेना है, और एकदम मतलब निकृष्ट बना के रखा था, जहां बूंद बूंद टपका के ये लोग जनता को जिंदा रखते थे, वहां मोदी जी ने लाभ की और उसकी गंगा बहा दी। अकाउंट में पैसे आ रहे हैं, घर है, शौचालय है, जो बेसिक्स हैं, तो कोई इनको वोट क्यों करेगा, उनको क्यों करेगा। दूसरा सर, मोदी जी तीन स्टेट्स में तीन चौथाई बहुमत ला चुके हैं, गुजरात में, मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, मोदी जी के नाम पे ऑलरेडी ला चुके हैं ना। तो जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो कहता है कि ये कर सकते हैं। और अनथिंकेबल जो जो सोच से परे है वो कर चुके हैं कई बार मोदी। तो जो कर्म कर चुका है उस पर विश्वास किया जा सकता है कि अच्छा कुछ नया कह रहा है तो कर सकता है, बड़ी चीज भी कर सकता है। कर्म के आधार पर अपना ये वोट ले सकते हैं और कर्म के आधार पर इतनी सीटें जीत सकते हैं।
और सबसे बड़ा तो धर्म का जो काम है जो आप बता रहे हैं कि राम के नाम पर, श्री राम जी के नाम पर, राम मंदिर के नाम पर, जो मैं ये नहीं कह रहा कि कोई वोट मांग रहा है या कोई, लेकिन जो ये काम किया है इसका कितना जबरदस्त असर मैं आपसे सुनता रहता हूँ कि पंजाब में इसका कितना बड़ा असर। अगर पंजाब में सीटें बढ़ेंगी तो उसमें राम मंदिर का कुछ तो योगदान होगा सर।
बिल्कुल, राम मंदिर का ही योगदान है। राम मंदिर ने हिंद, राम मंदिर ने हिंदू को मोटिवेट किया, हिंदू को यूनाइट किया, हिंदू को पोलराइज किया, हिंदू को मोटिवेट किया।
तो जिस पंजाब में कभी जी। जी। और सर न सिर्फ पंजाब में, बिल्कुल, और न सिर्फ पंजाब में, तेलंगाना में भी, बंगाल में भी जो सीटें बढ़ेंगी उसमें किसी को हवा नहीं है कि ये चीज कहां तक।
हम्म। केरल के, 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 केरल जैसे राज्यों में।
तमिलनाडु में सर, तमिलनाडु में जहां आज तक नहीं जीती, अगर कुछ भी सीट जीतती है तो उसमें श्री राम मंदिर का बहुत बड़ा योगदान होगा। श्री अन्नामलाई जी का तो होगा ही होगा। सबको ताकत श्री राम से आ रही है ना। अच्छा, मैं वो फिगर देख रहा था, सपा ने 35 सीट जीती थी 2004 में अपना मैक्सिमम।
हम्म।
तो जो मैक्सिमम 35 सीट जीता है वो कह रहा है कि हम 80 जीतेंगे, आज तक 50 नहीं पार कर पाए।
नहीं सर, एक बात बताऊं आपको, अखिलेश सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि उनकी इमेज एक नॉन सीरियस, एक रिलेक्टेंट पॉलिटिशियन की बन चुकी है।
जी।
और
मैं आपसे यही सवाल पूछना चाह रहा था। पिछला सवाल मेरा ये था कि मोदी जी से हम उम्मीद कर सकते हैं 400 पार का, विपक्ष क्यों इतना हताश, निराश, डूब गया कि हाँ ठीक है अब तो ये 400 पार करने जा रहे हैं, और विपक्ष जैसा बताया गया कि 4 चरण तक उसको हवा ही नहीं लगी, वो 400 पार के नारे में ही उलझा रहा। विपक्ष इतना निकल, मतलब इतना कैसे गिर गया? बाबा जी।
सर मुझे लगता है कि जब मोदी जी ने 400 पार का नारा दिया ना, तो मोदी का वोटर, मोदी का कार्यकर्ता, मोदी की पार्टी, मोदी के संगठन ने तो उस नारे को सीरियसली लिया तो लिया, विपक्ष ने और ज्यादा सीरियसली ले लिया। अखिलेश और राहुल ने एकदम मान लिया कि अरे यार ये तो 400 पार की बात कर रहे हैं, तो इन्होंने अपनी पूरी ताकत ये झुठलाने में लगा दी कि नहीं 400 नहीं आएगा जी, 370 से ऊपर आ ही नहीं सकता। अच्छा, आप इनके अगर सुपारी मीडिया की बात करें, स्पेशली जो ये योगेंद्र सलीम यादव टाइप जो मीडिया है या इस टाइप का जो इकोसिस्टम है, जब वो कहते हैं कि अरे इस चुनाव में, इस फेज में तो बहुत नुकसान हो गया मोदी का, अरे मोदी तो 220 सीट पर रुक जा रहे हैं, हैं, और इस इस फेज में तो इतना हो गया, अरे मोदी को तो बहुमत नहीं आ रहा है। सर मेरे कई मित्रों ने मुझसे फोन करके पूछा कि यार वो फलाने कह रहे थे इतनी ही सीटें आ रही, इतना नुकसान हो गया। मैंने कहा यार इनको मैं, इस मीडिया को मैं 2012 से लगातार फॉलो कर रहा हूं।
इस मीडिया ने कभी आज तक स्वीकार नहीं किया कि मोदी की लहर भी है। या हम, अच्छा, हमें दिखाई देती थी 2014 में, हम कहते थे कि अबे लहर नहीं सुनामी है, लहर तो बहुत छोटी चीज होती है। कहते कहाँ है लहर, कहाँ है, हमको क्यों नहीं दिखती? मैंने कहा बेटा तुम देखना ही नहीं चाहते ना, तुम जानबूझ के अंधे बने हुए हो। तो सर अच्छा, 2019 के चुनाव में मुझे याद है, ये जो सत्य हिंदी डॉट कॉम वाला जो पूरा कबाल है, ये कांग्रेस को 220 सीटें दे रहा था और मैं 50 पे शर्त लगाए हुए था। अच्छा, अभी भी ये जो लोग अभी भी इंडिया अलायंस की सरकार बना रहे हैं या जो भी कर रहे हैं या मो-, मोदी को 220 के नीचे रोक रहे हैं, मैं आज भी अपने मित्रों से डिस्कस सीरियसली करता हूं और मैं I am not a non serious person like Akhilesh Yadav. मैं आज भी कहता हूं कि सर आई सीरियसली डाउट कि कहीं कांग्रेस वाकई 30 पे तो नहीं इस बार उलझ के रह जाएगी, 30 सीट का आंकड़ा पार कर लेगी। अच्छा संदीप भाई, आप सीरियसली बताइए, आपको लगता है कि कांग्रेस 30 सीट निकाल लेगी इस बार?
सर स्टेट वाइज गिन लीजिए कि कहाँ लड़ रही है और कहाँ पर।
आठ भाई, पिछली बार 52 थी, आ, इस बार 52 थी ना, कितनी थी?
पचपन।
55 सीट थी। सर सीधे सीधे
सर आपका सवाल का जवाब मैं देना चाहूंगा, एक बड़ा इंटरेस्टिंग है।
हाँ।
मोदी जी ने जो 400 पार का नारा दिया, मैं कहता हूं पार्टी का नेतृत्व तो भले उसको ना माने, पर पार्टी के प्रत्याशियों ने तो मान लिया था ना।
हम्म।
और पार्टी का प्रत्याशी जो है भाई, हर सीट पे एक सांसद का प्रत्याशी है, वो लड़ रहा है चुनाव। तो वो ये सोच रहा होगा कि भैया अगर हम चुनाव लड़े, सांसदी जीत भी गए, सत्ता तो हम सत्ता में तो रहेंगे नहीं, विपक्ष में ही रहेंगे, तो सत्ता में आने से रहे, प्रत्याशी की बात कर रहा हूं सर, सत्ता में नहीं आएंगे तो लड़ने का क्या फायदा, पैसा खर्चा हो रहा है, पैसा बचा लो।
हम्म।
यहीं पे आपकी वो बात आती कि चुनाव जमीन पे दिखा ही नहीं क्योंकि प्रत्याशी ने पैसा खर्चा नहीं किया। तो अगर चुनाव जमीन पे नहीं दिखा, यह तथ्य है, प्रत्याशियों ने कार्यकर्ताओं पर पैसा नहीं खर्चा किया या अपने चुनाव लड़ने पर पैसा नहीं खर्चा किया, यह भी तथ्य है। तो इसका मतलब है कि प्रत्याशी मान चुका है कि मोदी जी जो है सत्ता में आएंगे आएंगे, इसलिए मेरा सांसदी लड़ना बेकार है।
हम्म।
तो प्रत्याशी मान चुका है, तो जब कांग्रेस का प्रत्याशी मान चुका है कि मैं हार रहा हूं, तो तीस, तीस भी क्यों आएगी सर? एक राहुल जीत जाएंगे।
वो अपने रंजय भाई एक किस्सा सुनाते हैं, आपने सुना है? मैं दर्शकों को याद दिला दूं, रंजय भाई बताते हैं कि उधर कोई, उधर गोरखपुर साइड कोई कांग्रेस प्रत्याशी थे।
बताइए
नहीं, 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 रंजय भाई नहीं सुनाते, दयानंद पांडे सर ने सुनाया था कि वो एक प्रत्याशी थे, तो उनको बताया गया कि वो फलानी शायद पता नहीं किस पार्टी से चुनाव लड़ रहे थे, उत्तर प्रदेश की किसी बड़ी पार्टी से।
जी।
तो बोला मैं गया वहां, तो बोला वहां एक कबाड़ी जो है, अभी चुनाव प्रचार चल रहा था, तो बोला कि मैं वहां गया तो उनके घर पे, उनकी कोठी पे एक कबाड़ी जो है वो कागज तोल रहा था। मैंने पूछा ये क्या है? बोला वो केंद्रीय कार्यालय से जो है वो पोस्टर आया था तो वो मैं कबाड़ी को बेचता हूँ। उसने बोला अरे चुनाव तो हो जाने देते। तो बोले कि नहीं चुनाव के बाद इतना दाम नहीं मिलेगा, अभी ज्यादा दाम मिल रहा है। तो उसके बाद उन्होंने पूछा कि और चुनाव प्रचार कैसा चल रहा है? तो बोला वो केंद्रीय कार्यालय से 5 गाड़ी आई थी, 4 को मैंने टैक्सी में चलवा दिया है, एक पे मैं खुद चढ़ रहा हूँ। लिटरली यही सीन आज विपक्ष के कैंडिडेट्स में चल रहा है। वो सब क्या कर रहे हैं कि भाई केंद्रीय कार्यालय से या पार्टी से कोई फंड नहीं मिला है चुनाव लड़ने के लिए, तो अपने रसूख से इधर से उधर से करके भाई 10 20 50 हजार चंदा ले ही आते हैं रोज। तो कहते हैं वो जो चंदा ला रहे हैं उसको खर्च नहीं कर रहे, उसको पैसा दबा ले रहे हैं, और विपक्षी पार्टियों तक से पैसा ले ले रहे हैं कि ठीक है हम तो कायदे से चुनाव नहीं लड़ेंगे, सरेंडर कर देंगे, पैसा दे दो। सर इस
हम अंत समय पे नामांकन वापस ले लेंगे।
<laughs> जो भी है। तो सर ये इनकी सीरियसनेस है इस चुनाव, इस चुनाव की आज की। तो सर मैं तो
सर जी
मैं तो सीरियसली पूछता हूं, और अ, मैं दोबारा बोल रहा हूं कि मैं अखिलेश यादव नहीं हूं। जब मैं ये कहता हूं कि मुझे वाकई ये डाउट है कि इस बार कांग्रेस कहीं 30 में न सिमट के रह जाए।
सर वो सब बात ये कि तीस सीट है तो हम कह रहे हैं कि कांग्रेस जैसे गुजरात लड़ रही है, गुजरात में पच्चीस पच्चीस दो बार हार चुकी है, तीसरी बार भी हंड्रेड परसेंट गुजरात तो तैयार बैठा है कि हे मोदी जी पच्चीस के अलावा भी कुछ और हमसे लेके चले जाओ प्लीज। तो राजस्थान पूरा पूरा देने जा रहा है, मध्य प्रदेश पूरा पूरा देने जा रहा है, इस बार तो कमलनाथ के लड़के को भी नहीं मिलेगा। तो कांग्रेस यूपी में एक पे थोड़ी मारामारी हो रही है रायबरेली में।
सीटें, सीटें कांग्रेस कहां से ला सकती है? एक बात बताइए, आप बताइए सीटें कहां से ला सकती है? चलिए दो सीट में यूपी पंजाब में दे,
सर पिछली बार जहां से लाई थी क्या वहां से ला रही है?
नहीं वहां से नहीं ला रही है।
केरल से।
मैं बताऊं, 8 सीट पंजाब से लाई थी
हम्म।
इस बार, तो वैसे तो खाता भी नहीं खुलेगा जो चांसेस लग रहे हैं, पर चलिए मान ले फिर भी 2 सीट दे देता हूं मैं, 2 सीट पंजाब से 2 सीट, बाकी सब जगह सुपड़ा साफ है।
हम्म। हम्म जी।
महाराष्ट्र से मुश्किल ही है, एक आध आ गई तो आगे, वैसे मुश्किल है। इनको पहली बार इनका खाता खुलेगा पंजाब में 2 सीट जीतने के बाद, एक रायबरेली भी इनको दे दी, 3।
हम्म।
महाराष्ट्र कर्नाटक में इनको चलिए मैं 5 सीट दे देता हूं, 8।
हम्म।
तेलंगाना में 5,
तेरह।
13।
केरल में सर इस बार वायनाड में राहुल के ल- अ, बताया जा रहा है कि दिक्कत हो सकती है, बाकी तो
अब इक्का दुक्का फुट फाए इधर से उधर से एक आध सीट से कह के सर अभी सत्रह सीट और जीतनी है तीस का आंकड़ा छूने के लिए। सत्रह सीट, थोड़ी तमिलनाडु से आ जाएगी मान लीजिए दो चार ठो, दो चार ठो केरल से आ जाएगी, अभी सत्रह थी,
बस। बिहार में किशनगंज साइड में लड़ लें तो शायद एक दो मिल जाए।
दस हो गई, एक आध सीट उधर फुट फाए मैंने कहा, तीस सीट आ जाएगी।
दिल्ली में कन्हैया, चलो मान लो कन्हैया जीत जाता है।
कन्हैया तो इतना वोट लाएगा कि एकदम दस जनपद भर जाएगा वोटों से।
जी सर, जितना वोट कर,
तो सर मान लीजिए मैं मैं तीस सीट मैं तीस सीट पे डिस्कस कर रहा हूं, मेरा आकलन बहुत गलत हो जाएगा, बहुत खराब आकलन होगा, तो पैंतीस आ जाएंगी। एकदम में मेरा आकलन फेल हो गया, मुंह छुपाने लायक स्थिति आ गई, हे बाबा कहाँ गए, चालीस सीट आ जाएगी।
मैं पूछ रहा हूँ किस प्रदेश से आएगी सर, ये तो बताइए।
मुझे तो कोई प्रदेश नहीं दिख रहा।
200 सीटों पर कांग्रेस भाजपा से डायरेक्ट लड़ती है, उसमें से भाजपा का स्ट्राइक रेट 90% होता है सर।
तो मेरा अंदाजा है पांच सीट तेलंगाना, पांच सीट आ, आपका कर्नाटका और पांच सीट मान लीजिए तमिलनाडु और दस सीट
केरल,
केरल दे दिया तो भी पच्चीस दो पंजाब, सत्ताईस, एक दो एक दो, चलो दे दी अट्ठाईस।
दो पंजाब, एक रोहतक भी दे दीजिए सर, एक रोहतक दे दीजिए, हम्म, एक दिल्ली दे दीजिए सर,
नहीं दिल्ली में कोई बाप का माल, बाप का माल है, ठेले पे बिकती है सीट, ऐसे कैसे दे देंगे दिल्ली?
धनिया मिर्चा फ्री। दिल्ली तो बिकती।
नहीं नहीं नहीं, दिल्ली में, दिल्ली में तो सर नाम लेवा नहीं बचेगा।
खैर अच्छा,
लाख ये सब जो कन्हैया फनैया कुमार है, ये लाख दो लाख वोट को तरस जाएंगे, आप देख लीजिएगा।
नॉर्थ ईस्ट से तो एक नहीं मिलने वाला, ये तय है। जम्मू कश्मीर में भी हो रहे चुनाव, लड़ रही क्या कांग्रेस?
सर इनको मैं तो बता रहा हूँ सर, मैं अब भी मैं अब भी दावे के साथ कह सकता हूं कि तीस का आंकड़ा नहीं छुएगी कांग्रेस।
थोड़ा बहुत जम्मू कश्मीर से हो सकता है मिल जाए।
कहां से, कौन सी सीट जम्मू में, कौन सी सीट है? जे एंड के में इनके पास क्या है? और चलिए एक आध ठो मिल भी गई तो
ए, एक थे गुलाम नबी, वो भी छोड़ के चले गए, इनके कांग्रेस के सर्वे सर्वा।
सर थूक से, हमारे यहाँ पूर्वांचल में एक तो कहावत कहते हैं कि थूक से मुष्टि जिलाते हैं। वो बच्चे जब छोटे गांव में बच्चे जो खेलते थे तो चूहिया मार लेते थे, तो जब चूहिया मर जाती तो उसकी पूंछ में ना धागा बांध के उसको उझलाते थे, इधर से उधर करते थे। उसके बाद वो थूक से ऐसे उसके मुंह पे चटा के बोले कि ई का करत हुआ, बोला मुष्टि जियावत थी, बोला अरे थूक से मुष्टि जी।
मरी हुई चुहिया को थूक से जिलाओगे तो सर आज मैं बड़ी जिम्मेवारी पूर्वक कह रहा हूं कि समाजवादी पार्टी और कांग्रेस वह मरी हुई चूहिया है जिसको राहुल और अखिलेश जैसे non serious political players, non serious leaders, reluctant leaders, accidental leaders, lucky sperms अपनी रिलक्टेंट पॉलिटिक्स से इन मरी हुई पार्टीज को जिंदा नहीं कर सकते और इस प्रकार के उल जलूल बयान देकर ये अपने को हंसी का पात्र बना रहे हैं। That's all.
जी। तो सर बस बात सही है कि अगर भाई सिंपल मैथ्स है ना, पाँच सौ तिरालीस सीट है, कोई चार सौ पार जाएगा तो कोई सौ के नीचे आएगा, सौ के नीचे तो पूरा विपक्ष पड़ा हुआ है, और उसमें अखिलेश और राहुल मिलजुल के चालीस पैंतालीस भी अगर कहीं कभार बहुत देने के बाद सब कुछ करने का पा जाते हैं। एक्चुअली सर ये इन लोग की निकृष्टता ही है, जिस मोदी जी का कॉन्फिडेंस अपने कार्यकर्ताओं पे नहीं है, विपक्ष के इस निकम्मेपन पर है, तभी उन्होंने कहा चार सौ पार।
<laughs> कि मुझे तुम्हारे, वो अपने कार्यकर्ता से ज्यादा कहते होंगे कि मुझे तुम्हारी काबिलियत से ज्यादा उनके निकम्मेपन पर विश्वास है।
He is very sure about विश्वास। तो ये निकम्मे, ये हमारा सर आज का हासिल वीडियो का कि विपक्ष के निकम्मेपन के मारे मोदी जी का कॉन्फिडेंस जिसने दिलाया चार सौ पार का नारा, और आज वो अपना यह हो सकता है यह टारगेट कंप्लीट करके भी आए, और मुझे भी लगता है साढ़े तीन सौ, तीन सौ साठ के आसपास की इनकी जीत भाजपा की रहेगी। बाकी देखते हैं, किसी दिन इसकी भी चर्चा करेंगे भाजपा कितनी किस स्टेट में। बाबा जी बहुत बहुत धन्यवाद इतना समय देने के लिए, और अच्छा विश्लेषण, जरूरी विश्लेषण। और दर्शकों हमारा आपसे रिक्वेस्ट, कृपया चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें वीडियो, थोड़ा आनंद ले चुनाव का, आखिरी समय चल रहा है, चार जून को तो पता ही चल जाएगा।
थैंक यू संदीप भाई, थैंक यू वेरी मच. जय श्री राम, जय जय श्री राम।
बहुत बहुत नमस्कार, धन्यवाद, जय श्री राम।